Welcome to Sameer Patel public school class first Bhasha Bharti Hindi lesson number 16 part 6। आज हम जो लेसन नंबर 16 का part 6 पढ़ रहे हैं, ठीक है। और ये जो part 6 है, तो लेसन नंबर 16 का जो part 6 है उसके अंदर आज कुछ मौखिक प्रश्न है बच्चों, जिनको आपको बताना है। तो इसमें पहला प्रश्न आप देख रहे हैं और इसका पेज नंबर मैं आपको बता देता हूँ। इसका पेज नंबर है 128, 128, ठीक है। तो ये पेज नंबर आप अच्छे से निकाल लीजिए, देख लीजिए ये वाला पेज। और इसमें कुछ मौखिक प्रश्न आज हम, हम आपसे करेंगे जिसका जवाब आपको देना है, राइट। तो पहला जो प्रश्न है यहाँ पर आप देख रहे हैं, पहला प्रश्न है पांच फलों और सब्जियों के नाम बताओ। तो पांच फलों के नाम बेटा आप लोग जानते होंगे, आप लोग ने फल आप शुरू ए फॉर एप्पल, एप्पल खाया है आपने, है ना, और हमने पढ़ा भी है। और पहला जो सा जो हिंदी में जो अक्षर जो आता है वो आता है अनार, है ना। तो पांच फलों के नाम आप अच्छे से सोचिए और बताइए, ठीक है। तो कम ऑन फॉर स्टार्ट कीजिए और बताइए।
एप्पल, अनार, अंगूर, पपीता, चीकू,
वेरी गुड, हाँ देखिए, वेरी गुड, वेरी गुड, वेरी गुड. पांच नाम आपके हो गए। आपने बताया एप्पल बताया, फिर आपने अनार बताया, फिर आपने अंगूर, पपीता और चीकू। Very good. और जो स-, आगे हमें सब्जियों के नाम, सब्जियों आप समझते हैं ना, सब्जियों जिसे, अ, खाने के इस्तेमाल में होती है, उन सब्जियों के नाम आपको बताना है। जो जैसे सब्जियां, जैसे मान लीजिए कि पालक है और मेथी है, है ना, अ, इसी तरह पालक, मेथी और गोभी की सब्जी भी आपने खाई होगी, गोभी है। और इसी तरह मैंने आपको तीन, अ, सब्जियों के नाम बता दिए हैं, तो दो के नाम आप बताइए, बताइए क्या है, है ना। तो तीन सब्जियों के नाम बता दिए हैं तो आपको पता है, ठीक है। तो दो के नाम और आप बताइए क्या है, बोलिए।
गिलकी, भिंडी।
गे वेरी गुड। तो दो सब्जियां ये और इस तरह की है, ठीक है। अब हम, अ, आगे देखते हैं प्रश्न नंबर 2, गर्मी के मौसम में उपयोग की चार वस्तुओं के नाम बताओ। जो हम गर्मी में उपयोग करते हैं उन चार वस्तुओं के नाम आपको बताना है, ठीक है। ये आपका होमवर्क कॉन्सेप्ट है, इसमें आप खुद सोचिए बच्चों अच्छे से क्या-क्या है, और आप बोलिए ज़ोर से, बोलकर भी देखिए क्या, आ, वो चार वस्तुओं के जो गर्मी के, आ, मौसम में उपयोग होती है उन चार वस्तुओं के नाम आपको बताना है। और आप इसके लिए आप अपने पेरेंट्स से भी पूछिए और घर पर बड़े भाई बहनों से भी पूछिए और आप बताइएगा, ठीक है। और तीसरा प्रश्न है हमारा, यातायात के साधनों के नाम बताओ। और इसी के अंदर है कि वाहनों की गति के बारे में भी आपसे प्रश्न हम करेंगे। तो यातायात के साधन मतलब जो सड़क पर चलते हैं ना, यातायात के जो साधन होते हैं, कहीं पर हम बाहर जाते हैं तो उनके नाम बताना है। तो यातायात के साधन क्या-क्या हो सकते हैं? तो यातायात के जो साधन हैं, एक तो पब्लिक भी होते हैं और एक पर्सनली भी होते हैं, है ना। जैसे मान लीजिए कि आपके घर पर मोटरसाइकिल है, कार है, तो वो भी साधन है। इसी तरह जो सिटी बस है जो पब्लिक होती है वो भी यातायात का साधन है। तो तीन नाम मैंने आपको इसमें बता दिए हैं। तो दो नाम बच्चों आप अच्छे से सोचिए और उनको आप बताइएगा, ठीक है। और आप बताइएगा यातायात के साधन के पांचों नाम, जो दो नाम हमने आपको, तीन नाम हमने आपको बता दिए हैं इसके साथ में। और इन प्रश्नों के उत्तर आप अपने वीडियो में रिकॉर्ड कीजिएगा और रिकॉर्ड करके हमें स्कूल व्हाट्सएप पर भेज सकते हैं। और आप खुद रिकॉर्ड करके याद होते हैं तो आप अच्छे से याद कीजिएगा। और उनकी गति के बारे में कि कितनी गति से, कितनी स्पीड से ये वाहन चलते हैं, तो जनरली हम देखते हैं बच्चों की हमारी जो बसें हैं उनकी जो स्पीड जो होना चाहिए वो तीस चालीस के समथिंग होना चाहिए स्पीड। और इसी तरह जो है जो मोटरसाइकिल होती है वो चालीस के समथिंग उसकी, चालीस पचास के समथिंग उसकी स्पीड होती है। बड़े जो लंबे सफ़र पर गाड़ी चलती है तो उसमें पचास किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हाईवे पर गाड़ी मोटरसाइकिल जनरली चालीस पचास के समथिंग चलती है, ठीक है। अब बच्चों हम प्रश्न पूछ रहे हैं आपसे, प्रश्न नंबर चार है जिसमें आपको कविता सुनाना है। कोई भी कविता जो आपको याद है तो आप अच्छे से आप कविता कहें और उसको रिकॉर्ड करें और व्हाट्सएप पर हमें आपकी कविता जो है आप भेज सकते हैं। ओके, तो आशा करता हूँ कि आप बराबर इस वर्क को करेंगे। आगे जब प्रश्न नंबर पाँच है, शिक्षक बच्चों से कोई कहानी सुने, तो कविता के साथ बेटा आपको जो कहानी याद है वो कहानी भी आप लोग सुनाएंगे। यदि आप ग्रुप में पढ़ते हैं, भाई बहनों के साथ पढ़ते हैं, तो आप उनसे कहानी सुने और कहानी आप जो है बोलें और वो कहानी को आप उसको रिकॉर्ड करें और रिकॉर्ड करके स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर भी भेजें। तो आपकी जो कविताएं हैं, कहानी है, उनको भी हम आ, मीडिया पर जो है भेजेंगे, जो भी उसमें बेटर कहानी होगी।
ओके, आगे हम चलते हैं प्रश्न नंबर सिक्स। प्रश्न नंबर जो सिक्स है बच्चों, वो है साफ सफाई के बारे में हम आपसे प्रश्न करेंगे। ठीक है, तो अब आप बच्चों ये बताइए कि जो है जैसे दांत साफ करना क्यों ज़रूरी है? तो आप क्यों ज़रूरी है, है ना, आ, उसके अंदर कि हमें दांत साफ क्यों करते हैं? तो आप बच्चों बोलिए, सोचिए कि क्यों करना ज़रूरी है। तो बताइए बच्चों, दांत साफ क्यों करना ज़रूरी है?
मुँह में कीटाणु रहते हैं और उससे कई बीमारियाँ होती है और बताए ना दांत साफ़ इसलिए करना चाहिए क्योंकि हमें बीमारी नहीं होए और हम सुरक्षा रहें।
वेरी गुड, ये अच्छी बात है। दांतों की सफाई करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि दांतों की सफाई नहीं करने से और हम वहाँ पर देखते हैं कि दांतों के अंदर दांतों में जो कीटाणु होते हैं तो उससे कई प्रकार की बीमारियाँ होती है बच्चों, और उसमें दांत में सड़न पैदा करते हैं। तो डेली नियमित हमें दांतों की सफाई करना चाहिए। स्कूल में भी आपको प्रेयर में भी यह बताया जाता है कि आपको जल्दी उठना चाहिए, दांतों की सफाई करना चाहिए, मुंह धोना चाहिए। तो ये आप सभी को अच्छे से पता होगा। इसी तरह हमारा इसी प्रश्न के अंदर आगे का है कि जो है नहाना क्यों ज़रूरी है, है ना। तो नहाना जो है हमारे स्वास्थ्य के लिए, शरीर के लिए, ताजगी के लिए नहाना ज़रूरी है। तीसरा क्वेश्चन हमारा है नाखून काटना क्यों ज़रूरी है? तो बच्चों नाखून काटना बहुत ज़रूरी है, है ना। आप इसके अंदर हम ये है कि नाखून जो जब बड़े हो जाते हैं तो हम देखते हैं कि उसके अंदर कई प्रकार की गंदगी लग जाती है, और उन गंदगी को आप देखते हैं कि नाखून के जो बाहर हिस्सा निकला होता है उसके अंदर जब गंदगी लग जाती है तो हमें स्पष्ट उसमें दिखती भी है, और ये खाने के रूप में हमारे जब हम खाना खाते हैं या तो वो उसके साथ में मिलकर हमारे पेट में जाता है गंदगी, और कई प्रकार की बीमारियां हो सकती है। तो उससे सुरक्षा के लिए, बीमारियों से बचने के लिए और हमें नाखून काटना बहुत ही ज़रूरी है। स्कूल में भी आप देखते हैं कि प्रत्येक जो है सप्ताह में नाखून आपके चेक किए जाते हैं, तो वो इसीलिए किए जाते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके अलावा चौथा जो है इसमें प्रश्न यहाँ पर जो है प्रश्न छः का जो चौथा है उसमें गंदे कपड़े क्यों नहीं पहनने चाहिए? तो ये जो गंदे कपड़े क्यों नहीं पहनना चाहिए, तो इस कॉन्सेप्ट को आप सोचिए और इसका अच्छे से आप जवाब दीजिए। और क्यों नहीं पहनना चाहिए गंदे कपड़े, आप खुद सोचिए, अपने बड़े भाई बहनों से पूछिए और आप जो है पेरेंट्स से भी पूछिए, और इसका आप वीडियो बनाइए और आप हमें इसका उत्तर सेंड कीजिए। तो आशा करते हैं कि आप ज़रूर इस वीडियो को आपका खुद का वीडियो बनाएंगे कि गंदे कपड़े क्यों नहीं पहनना चाहिए, इस प्रश्न का आप जवाब देंगे, है ना। आगे अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर सात।
किसी देखे गए मेले, खेल या त्योहार के बारे में आज हम आपसे चर्चा करते हैं कि आप कभी आप मेले के अंदर गए हैं तो कौन से मेले के अंदर गए हैं, वहाँ पर आपने क्या-क्या देखा और क्या खाया, और इस बारे में जो है आप जो है हमारा ये विषय रहेगा कि जो है आप पेरेंट्स के साथ में गए या कोई त्यौहार मनाया, तो जैसे मान लीजिए ईद मनाई तो ईद में आप क्या करते हैं। एग्ज़ाम्पल, सुबह जल्दी उठते हैं, कपड़े नहाना धोना, फिर नमाज़ के लिए जाते हैं। या दिवाली के ऊपर है तो दिवाली के अंदर हम जो है जो ये एक बहुत बड़ा त्यौहार होता है दिवाली भी, और इसके ऊपर दीपावली पे हम घरों की साफ़ सफाई करते हैं, रंगाई पुताई करते हैं और मिठाइयाँ बनाते हैं, है ना। तो इस तरह से आप अपने त्योहारों के बारे में भी दिवाली के ऊपर, ईद के ऊपर और कहीं मेले में गए हो तो उसके ऊपर आप जो है अपनी स्पीच, अपना भाषण आप देंगे और उसका वीडियो रिकॉर्ड करके आप स्कूल पर भेजेंगे, है ना, स्कूल के व्हाट्सएप नंबर पर। इसी के अलावा हम आगे देखते हैं। आगे यहाँ पर दिया हुआ है बच्चों, प्रश्न नंबर आठ है। इसमें यहाँ पर दिया हुआ है कि निम्नलिखित शब्दों को पढ़ो, तो ये यहाँ पर आपको पढ़ना है, ठीक है। तो इसमें मैं और थोड़ा सा इस, इसको जूम कर देता हूँ, बड़ा कर देता हूँ ताकि अच्छे से आपको इसके अंदर दिखे और मेरे साथ साथ आपको इसको पढ़ना भी है, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं हम, चलिए बोलिए। गमला,
गमला,
गिलास,
गिलास, पपीता, बुलबुल, सूरज, करेला,
पपीता, बुलबुल, सूरज, करेला, तैराक।
तैराक,
तैराक आपको पता है ना, तैराक किसे कहते हैं? तैराक जो पानी के अंदर बहुत अच्छे से तैर लेता है उसे तैराक कहते हैं। जैसे मान लीजिए कोई गाड़ी चलाता है, बस चलाता है तो उसको हम वाहन चालक कहते हैं या उसे हम ड्राइवर कहते हैं। इसी तरह जो बहुत अच्छा तैरता है उसको हम तैराक कहते हैं, ठीक है। आगे पढ़ते हैं। लोटा,
लोटा,
लोटा, ठीक है।
लोटा,
अब जो है आगे हम इसमें देखते हैं बच्चों, यहाँ पर आप देख रहे हैं अगला प्रश्न है, प्रश्न नंबर नौ है हमारा। और इस प्रश्न नंबर नौ के अंदर आपको यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर जैसे ये जो आ और आ, तो ये जो है इनकी जोड़ियाँ मिलाना है। जोड़ी मतलब मात्रा वाली जोड़ी। जैसे यहाँ पर जो पहला शब्द है का और का में आ की मात्रा का न, तो अब ये जो पहला शब्द है ये का में आ की मात्रा वाला शब्द आगे इधर कहाँ पर है, इस लाइन में कहाँ पर है, उससे आपको इसकी जोड़ी मिलाना है। तो देखिए यहाँ पर इसके अंदर ये जा और जा में आ की मात्रा जा न जान, ये जा में आ की मात्रा ये मिला रहा है, तो इसको हम ऐसा मिला देंगे। ठीक है बच्चों, इसी तरह हम यहाँ पर दूसरा शब्द देखिए, का में छोटी की मात्रा किला। अब हम इधर देखेंगे, इधर का में छोटी ई की मात्रा किला कहाँ है, तो का में छोटी ई की मात्रा देखना है। तो यहाँ पर ये छोटी ई की मात्रा यहाँ पर लगी है, खा खरगोश का खा में छोटी की मात्रा खी और ला में आ की मात्रा ला खिला, तो ये हम इसको इससे मिला देंगे। ठीक है बच्चों, इसी तरह हम आगे देखते हैं। तो आप इसके अंदर प्रॉपर जब आप देखेंगे कि तीसरा जो है वो है का में बड़ी की मात्रा की ल, तो अब इधर बड़ी की मात्रा इधर कहाँ है वो देखेंगे। तो ये का में बड़ी की मात्रा यहाँ पर लगी है, ये चा चम्मच का चा में बड़ी की मात्रा चील, तो ये इसमें मिलेगा। ठीक है, ये इस तरह से जोड़ियाँ मिलती है बच्चों। अब दो और है यहाँ पर, केला और भोर, तो का में ए की मात्रा इधर कौन सा शब्द है उसको उन दो को आप अच्छे से इसी तरह जो मैंने जो तीन शब्द की यहाँ जोड़ी बनाई, दो शब्द की आप मात्राएं देखिए, ये इसमें छोटी ए की मात्रा है और इसमें ओ की मात्रा है। अब इधर छोटी ए की कहाँ है और छोटा ओ की कहाँ है उसको आपको इसमें मिलाना है। ठीक है बच्चों, तो ये यहाँ तक का आपका ये कंप्लीट हुआ। और आप चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करें ताकि सब बच्चे पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, क्योंकि सब पढ़ेंगे तभी पढ़ेगा इंडिया, तभी बढ़ेगा इंडिया। और इसको आप लाइक भी करें। तो see you next video. Okay.